नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल में और मैं अरुणेश ठाकुर। जैसा कि आपको विदित है, पिछली जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको एक नॉर्मल सी जानकारी दी थी कि जब यहाँ पे आते हैं तो इंडियन करेंसी काम नहीं करती है, तो आप फिर किस तरीके से यहाँ की करेंसी में कन्वर्ट करवा सकते हैं, कैसे क्या कर सकते हैं, सारी चीज़ें। अभी की वीडियो में जो मैं आपको बताऊँगा कि जब आपके पास मान लीजिए अमाउंट ख़त्म हो जाता है, आप यहाँ पे जो एक्सपेंसेस कर रहे हैं ज़्यादा खर्चा आपका हो जाता है, आपके पास अमाउंट नहीं बचता है, उस सिनेरियो में आप क्या कर सकते हैं और सबसे इजी वे कौन सा रहता है, उस चीज़ के बारे में मैं अभी इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल बताऊंगा। पूरी वीडियो को आप प्रॉपर तरीके से देखिएगा, बने रहिएगा वीडियो पे और लाइक करिएगा, शेयर करिएगा ज़्यादा ज़्यादा, ताकि लोगों तक जानकारी पहुंच सके। कोई भी अगर यहाँ पे आता है तो वो स्टक ना हो, <clears throat> यहाँ पे आने के बाद उसको दिक्कत ना हो, वो इन सारी चीज़ों से जानकारी ले सके और कंटिन्यू जो है यहाँ पे अपनी जर्नी को अच्छे तरीके से एंजॉय कर सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी क्या है कि जैसे मैं यहाँ पे पहुँचा, मैंने एक आपको बताया कि इंडियन करेंसी से या यूएस डॉलर से आपने जब कन्वर्ट करवाया रूबल में, उसको खर्च किया, उसके बाद आगे का जो स्टेप रहेगा। सबसे पहले जब आप यहाँ पे आते हैं, आपने एक दूसरा पॉइंट आता है मनी का एक point. Second point is this कि आप आपने अगर कॉल करना है, मेनली होता है आपका WhatsApp. आप अगर बिजनेस डील करते हैं, आप बिजनेस में हैं या आप टूरिस्ट हैं, तब भी आपने घर में तो कॉल करना ही है, स्टूडेंट है घर में कॉल करना ही है। तो सबसे पहले आके आप सिम परचेज करते हैं, क्योंकि Russia में कोई भी काम यहाँ के नंबर के एक्टिवेट हुए बिना नहीं हो सकता। मैं आपको बताऊं, जब भी आप यहाँ पे लेते हैं, यहाँ पे मेगाफोन, एमटीसी, आपका बी लाइन, काफ़ी टाइप की जो कंपनीज़ हैं यहाँ पे हैं। जैसे इंडिया में भी एयरटेल की होती है, वोडाफोन है, आइडिया है, लाइक that. तो आप यहाँ पे अपनी चॉइस के हिसाब से यहाँ पे ले सकते हैं सिम। फर्स्टली आप सिम लीजिए, आपको उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहेंगे, आपका पासपोर्ट वो लेंगे, आपका इमिग्रेशन कार्ड एक बनता है। जब भी आप एंटर होते हैं किसी भी कंट्री के अंदर, <clears throat> Russia में मान लीजिए आप एंटर हुए, मॉस्को में आप एंटर हुए, मॉस्को में आपको एक कार्ड मिलता है वहाँ से, वो आपका इमिग्रेशन कार्ड होता है। वो कार्ड आपको अपने पास रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप वापसी जाएंगे, जितना भी टाइम आपके पास वहाँ पे visa पे है, एक महीने का है, सत्रह दिन का है, दस दिन का है, वटेवर, जितना भी टाइम आपके पास है, उसके अकॉर्डिंग वो आपको वो कार्ड देंगे। वो कार्ड आपने जो है अपने पास रखना है, वो बहुत ज़रूरी है, उसको गुम मत करिएगा यहाँ पे, अदरवाइज़ आपको वापसी में जाते समय बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो वो कार्ड आपसे जो सिम वाले हैं वो मांगेंगे। उसके बाद आपको सिम अलॉट करेंगे, उसमें आप पैकेज अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको मंथली लेना है, कैसे लेना है। यहाँ पे एक सुविधा और है सिम्स में कि आप वाईफाई के लिए भी एक अच्छा रिचार्ज करवा सकते हैं। आपने लैपटॉप यूज़ करना है, बाकी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, तो आप कंटिन्यू उसको लैपटॉप को यूज़ कर सकते हैं वहीं से मोबाइल से वाईफाई कनेक्ट करके एक अच्छी स्पीड में। <clears throat> उसमें अच्छी स्पीड आपको मिल सकती है। दूसरी चीज़, आपने सिम जो है वो एक्टिवेट कर लिया, आपने अपने घर में कॉल कर लिया, आपने अपना WhatsApp एक्टिवेट कर लिया, जो बिजनेस पर्सन हैं वो कंटिन्यू अपने बिजनेस की बातें उस पर कर सकते हैं। अब इसके बाद बात आती है नेक्स्ट स्टेप की, मनी की, जिसके ऊपर हमने ये बेसिकली वीडियो मैंने तैयार किया है। इसमें क्या है कि जब आप वो करते हैं तो यहाँ पे एक टिंकॉफ कंपनी है Russia के अंदर। टिंकॉफ एक ऐसी बैंकिंग फैसिलिटीज़ है कि आप यहाँ पे आकर टिंकॉफ के ज़रिए अपनी ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। टिंकॉफ एक ऐसा बैंक एटीएम आपको प्रोवाइड करता है, वो इस तरीके से कि आप कहीं पे भी, आप टैक्सी यूज़ करना चाहते हैं, आप पित्रोचका में जाना चाहते हैं, आप स्टोर से सामान लेना चाहते हैं, आप कुछ भी करना चाहते हैं, आप वहाँ पे टिंकॉफ का कार्ड यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अब कैसे लिया जा सकता है, क्योंकि मैं वही चीज़ें आपको बता रहा हूँ जो मैंने फेस की। जब मेरे पास अमाउंट ख़त्म हुआ, मुझे कैसे क्या करना था, मेरे फ्रेंड ने मुझे गाइड किया जो यहाँ पे था, तो उन्होंने क्या किया कि मेरे को एक टिंकॉफ ऐप होता है आपका, वो आपने अपने फ़ोन पे डाउनलोड कर लेना है, यहाँ का नंबर आपका एक्टिवेट हो जाएगा, उसके ज़रिए आपने यहाँ पे अपनी आईडी क्रिएट करनी है। क्रिएट करने के बाद आपको टिंकॉफ पे कॉल करना है, अपॉइंटमेंट बुक करनी है with in one and two days. एक से दो दिन के अंदर वो आपकी अपॉइंटमेंट स्लॉट आपको देंगे कि उस टाइम पे वो आपकी लोकेशन का पूछेंगे कि कहाँ पे लोकेशन है। हाँ, दूसरी बात यहाँ पे आती है, आपको यहाँ आने के बाद रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। क्यों करवाना पड़ता है रजिस्ट्रेशन? आपको रहने की एक जगह यहाँ पे बतानी पड़ती है कि मैं पर्टिकुलरली यहाँ पे रह रहा हूँ, तभी कोई टिंकॉफ या कोई भी चीज़, कोई भी अगर आपने मान लो किसी ऐप से कोई मटेरियल को सामान कुछ भी मंगवाना है तो आप उस पर उस एड्रेस पे मंगवा सकते हो। उसी तरीके से सिम के लिए भी वो रजिस्ट्रेशन ज़रूरी होती है और टिंकॉफ के लिए भी वो रजिस्ट्रेशन ज़रूरी होती है, ताकि जो टिंकॉफ वाला पर्सन है, जो बैंक से जो पर्सन आपके पास आएगा, आपका आपका कार्ड और बाकी चीज़ें आपको देगा, उसके लिए एक पर्टिकुलर अपॉइंटमेंट वो रखेगा कि इस जगह पे हम आपको मिलेंगे। जब वो आपके पास पहुंचता है, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वो लेगा, जो उस टाइम आपने कॉल पे उनको बताए होंगे कि जी ये डॉक्यूमेंट्स मेरे पास अवेलेबल है, जैसे इमिग्रेशन कार्ड अवेलेबल है, पासपोर्ट अवेलेबल है, यहाँ का रजिस्ट्रेशन जहाँ पे भी आप रुक रहे हैं वो अवेलेबल है। तो वो सारी चीज़ें आपने की, वो आपके पास आए, उनको आपने सारी चीज़ें दिखाई, उसके बाद आपको इस टाइप का कार्ड वो इशू करेंगे, like that. This is a Tinkoff card. ये मैंने अपना कार्ड बनवाया है, इससे आप अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं। देखिए <clears throat> इसमें बैक साइड पे वो पर्टिकुलर आपको प्रॉपरली एक नाम लिख के देंगे, आपका नाम, सारा डिटेल इसमें रहेगी प्रॉपर वे में। तो इस तरीके का कार्ड रहता है, ये वाईफाई कार्ड भी रहता है, वाईफाई के तरीके से यूज़ भी कर सकते हैं। इस टाइप का एक एग्रीमेंट स्लॉट आपके साथ रहेगा, दो पेपर्स होते हैं इसमें, एक वो साइन करवा के ले जाएंगे, एक वो आपके पास रहेगा। कल को मान लीजिए आपका कार्ड गुम हो जाता है तो सारी डिटेल आपके पास इसमें रहेगी। और दूसरी चीज़ एक और कि इसके साथ आपका जो ऐप डाउनलोड होता है उस पर सारी ट्रांजैक्शंस होती हैं। आप बड़े आराम से किसी को भी Tinkoff to Tinkoff without any charge amount transfer भी कर सकते हैं, या आप उस अमाउंट को पर्टिकुलरली अपने पास यूज़ करने के लिए भी वाईफाई से हर एक जगह सारा सिस्टम कर सकते हैं। तो ये है। अब इसके बाद आता है कि अगर आप टूरिस्ट visa पे है तो क्या इसको आप ओपन करवा सकते हो कि नहीं। देखो स्टूडेंट तो ओपन करवा सकते हैं, पर्टिकुलर रजिस्ट्रेशन उनके पास होता है, बिजनेस वाला भी रजिस्टर करवा सकता है क्योंकि बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे आए। लेकिन टूरिस्ट जी हाँ, टूरिस्ट भी <clears throat> इस कार्ड को जो है वो ले सकता है। इसमें कोई ऐसी बाउंडेशन नहीं है कि टूरिस्ट नहीं ले सकता है। आप जो सिम लेंगे, जो आपका रजिस्ट्रेशन एड्रेस होगा, उसके बेस पे आप इस कार्ड को ले सकते हैं। आप कंटिन्यू इस कार्ड को यूज़ करके अपनी आगे का जो एक्सपेंसेस है उसको क्लियर कर सकते हैं। अब इसमें आपका अमाउंट कैसे आएगा? अभी फ़िलहाल जब कोई वर्क नहीं हो रहा है तो बाइनेंस एक ऐसा ऐप है, एप्लीकेशन है, जिसके ज़रिए आप जो है करंट जो कर, जैसे मान लीजिए इंडिया में है तो इंडिया में आप करेंसी को उसके अंदर सेल परचेज करके आप उसमें वहाँ की करेंसी में यूएसडी परचेज कर सकते हो, बाद में सेल करके अपने इस एटीएम को बाइनेंस में ऐड करके डायरेक्टली अमाउंट में अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन इसमें थर्ड पार्टी नहीं होता है। इंडिया का आपके अकाउंट से ही आप इसमें यूएसडी में डालेंगे और यूएसडी में ही यहाँ से फिर आप उसको रूबल में परचेज़ करके अपने रूबल जो है इस एटीएम के अंदर डाल सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपके लिए एक स्मूथ वे में है। आप प्रॉपरली इस एटीएम को यूज़ कर सकते हैं। जब तक आप रशिया में हैं आराम से अपना एंजॉय कर सकते हैं, अपना ट्रिप एंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी थी कि अगर आप यहाँ पे आएँ तो किस प्रकार से आप करें। आप जैसे आते ही दो तीन दिन के अंदर अप्लाई कर सकते हैं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। ये पर्टिकुलरली एक जगह डिसाइड करके कि जहाँ पे आपने रुकना है। ये कार्ड ऑल ओवर रशिया में वर्क करता है। आप जिस भी कोने में जाएंगे हर एक जगह ये वर्क करेगा, बसेज में ये वर्क करेगा, टैक्सी में ये वर्क करेगा। ऑनलाइन आप इसी कार्ड के एप्लीकेशन में टैक्सी ऐड भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली आपके पैसे कट जाएंगे। तो ये सारी फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी मुझे लगी ताकि अगर आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, आपको यहाँ पे पैसों के लिए किसी और से नहीं मांगने पड़ेंगे, आप डायरेक्टली इसको सारा सिस्टम कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसे लगी। नेक्स्ट वीडियो में आप कंटिन्यू बने रहें, क्योंकि इसी टाइप की वीडियोस मैं कंटिन्यू आपके लिए लेता लेके आता रहूँगा, क्योंकि यहाँ पे जो जो चीज़ें मुझे फेस करने को मिली हैं वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, अच्छे पल भी बताऊँगा, घटनाएं भी बताऊंगा कि जो भी होती हैं। लेकिन अभी तक ऐसा रशिया में कुछ हुआ नहीं है। मेरे साथ काफ़ी अच्छे तरीके से हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं, काफ़ी अच्छी कंट्री है, इंडियंस के लिए काफ़ी फ्रेंडली है, लोग काफ़ी इंडियंस को अच्छे तरीके से जानते भी हैं। तो अगली काफ़ी ऐसे, क्योंकि मैंने कई बार ये भी सुना है कि यहाँ पे काम कैसा है, क्या स्टूडेंट यहाँ पे वर्क कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, इन चीज़ों के ऊपर भी मैं एक वीडियो तैयार करूँगा, आपको बताऊँगा। <clears throat> और यहाँ पे वार की वजह से क्या इफेक्ट है, ये नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वार की वजह से मार्केट चल रही है कि नहीं चल रही है, लोग कैसे रह रहे हैं, यहाँ पे डर का माहौल है, ये कैसा है, ये नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आज के लिए यही वीडियो, आप प्यार बनाए रखें, लाइक SUBSCRIBE शेयर करें मेरे चैनल को, ताकि ये जानकारी ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके, लोग यहाँ पे आएँ तो वो परेशान ना हो, स्मूथली जो है वो अपनी लाइफ जो है यहाँ पे अपना जो ट्रिप है उसको एंजॉय कर सकें। इसी के बाद धन्यवाद, थैंक यू।